महराष्ट के पूर विग्रह मंत्री अनिल देशमुक की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही। दरसल बॉंबे हाई कोट ने उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई को फिर टाल दिया है। अब 6 दिसम्बर को देशमुक की जमानत याचिका पर सुनवाई होगी। कोट में सीबी आई ने देश मुख की जमानत याचिका का विरूत किया गौर तलब है कि इससे पहले 19 नमबर को बॉंबे हाई कोट ने देश मुख की दायर याचिका पर सुनवाई 2 दिसंबर तक के लिए टाल दी थी उस दिन सीबी आई ने कहा था कि सहाया के सॉलिसीटर जन पिलहाल नियाएक हिरासत में है